आप सपने में कभी जंगल में भटक जाते हैं तो कभी आप देखते हैं कि आप एग्ज़ाम दे रहे हैं, या कभी आप सपने में देखते हैं कि आप किसी ऊँची बिल्डिंग से गिर रहे हैं। कभी आप सपने में हँसते हैं तो कभी आप सपने में रोते हैं। हम सब कुछ एक सपना समझकर भूल जाते हैं, लेकिन हर सपने का कुछ मतलब होता है। सपने अचेतन अवस्था में बोले गए शब्दों की तरह हैं। सपनों में हम जो भी देखते हैं उसका कोई ना कोई अर्थ जरूर होता है। इन सपनों का संबंध हमारी असल ज़िंदगी से भी होता है। आइए जानते हैं आखिर में ये सपने हमसे क्या कहना चाहते हैं। इससे पहले आप मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिए और मेरे बेल आइकॉन बटन को दबा दीजिए ताकि आपको मेरा आने वाला वीडियो सबसे पहले प्राप्त हो। तो आइए जानते हैं सपनों के बारे में। दोस्तों, यदि आप सपने में सांप को देखते हैं तो अशुभ माना जाता है। अगर आपने सपने में सांप देखे हैं तो सावधान हो जाइए। सपने में सांप देखने का मतलब है कि आपकी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइन लाइफ में सब कुछ ठीक नहीं होने वाला है। मतलब सांप को देखना सपने में अशुभ माना जाता है। दोस्तों, यदि आप सपने में किसी करीबी की मौत देखते हैं तो निश्चित तौर पर यह बुरा संकेत है। इसका मतलब है कि आपके निजी और व्यावसायिक रिश्तों में मुसीबत आने वाली है। लोगों से मिलते वक्त सावधानी बरतें, खास करके ऑफिस में। दोस्तों, सपने में अपने किसी रिश्तेदार की मौत देखना अशुभ माना जाता है। दोस्तों, सपने में खुद को या रोते हुए, चिल्लाते हुए देखना यह बताता है कि आप अपनी असल ज़िंदगी में, में भी परेशान हैं। आपको बेचैनी, दुख, पीड़ा, उलझन, तनाव, अवसाद जैसी भावनाएँ घेरे हुए हैं। अर्थात सपने में रोते हुए देखना अशुभ माना जाता है। हिंदू संस्कृति के अनुसार बिल्लियाँ अशुभ मानी जाती हैं और सपने में भी बिल्ली का दिखना अशुभ समझा जाता है। सपने में बिल्ली दिखने का मतलब है कि आपको किसी से धोखा मिला है या फिर आपको किसी से धोखा मिलने वाला है। दोस्तों, यदि आप सपने में अपने आप को जंगल में या खुद को किसी जगह फंसा हुआ या बंद देखते हैं तो भविष्य में भाग्य आपका साथ छोड़ने वाला है। आपके लिए अपनी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ को संभालना बहुत मुश्किल भरा होने वाला है। दोस्तों, अपने आप को फंसा हुआ देखना अशुभ माना जाता है। दोस्तों, कई बार हम बेहद अटपटे से सपने देखते हैं। आप अगर अपने सपने में देखते हैं कि आप न्यूड हैं तो इसकी व्याख्या यह हो सकती है कि आप अपमानित, शर्मिंदा या फिर आहत हो सकते हैं।
आपका अपना कोई आपको नुकसान पहुँचा सकता है, आपके राज खुल सकते हैं और आपको कठिनाइयों का सामना कर कर सकना पड़ता है। सपने में न्यूडिटी देखने को आज़ादी पाने और संबंध तोड़ने की इच्छा से भी देखा जा सकता है। सपने में अगर आप देखते हैं कि आपको कोई चोट पहुँचा रहा है या आपको चोट लग गई है तो इसका मतलब है कि आपको आने वाले वक्त में संघर्ष करना पड़ सकता है, अर्थात यह सपना आपके लिए बहुत हानिकारक साबित होता है। सपने में यदि आपको कोई बच्चा दिखता है तो अशुभ संकेत है। इससे किसी परिजन से दूर होने का संकेत समझा जाता है। अगर आप सपने में किसी बच्चे के दुलार करते हुए देखते हैं तो इसका मतलब है आपको किसी से धोखा मिलने वाला है, अर्थात बच्चे का सपने में दिखना अशुभ माना जाता है।